स्वसन ए उसमा क्षेपक प्रक्रिया छे एक एवी रिदे चलो आपने यहने व्यवस्तित समझे पैली वस्तु आ मिद्रो MCQ, SQ अब अधी जगे आक्विशन खाली जगे आमा पण पूछाई सके के स्वसन ए कई प्रक्रिया छे तो तो तमा जवाब मा लगसो स्वसन ए उसमा क्षेपक प्रक्रिया छे चलो कि आना समझे सवथी पैलू आपने जीवन जीवामा टेसे नी जरूर पड़े छे उर्जा नी एनरजी नी हवे ए उर्जा आपनने किया अथी मळे छे तो खपर जे आपने ख्वराक मा थी मळे छे अवै जरे आपंने ह्वः खाए e झाए झाई ये नी आन्दर पाचन धाये छे अवे ज्यारे आपने ख्वाराक ने खाईये छिये औने ए ख्वाराक सरेड़नी अंदर पाचन थाई छे आपने ख्वाराक खाईये जेनु सरेड़नी अंदर सु थाशे पाचन पाचन थाए त्यारे ए खोराक छे ए पाचित पदार तोमा विभाजीत थाए जाए छे तो अपने लखिए जे खोराकनु शरिर्णी अंदर पाचन थाए त्यारे सु थाए जाए चे विभाजन थाए छे अणने आ खोराक नू जयरे विभाजन थाई छे, आ उप्रांत आपने कोई पन प्रकार नो खोराक खाई है, जेमके आपने उदर न आपिया चे टेक्स्ट्बुक मा ब्रेड, भाद, के बटाका, आवी तमें कोई पन वस्तु खाव छो, त्यारे ए प्रक्रियादर म्यान, ला प्रक्रिया दर्मयान उष्मा मुक्त थाई छे, जेने आपने स्वसन तरीके ओ लखिया छे, तो आने लगतू सुत्र पण आपने लखी सके आरीत है, जेमके आपने खोराक खादो छे, एटले सु बने C6H12O6, एटले बनी गयो ग्लुकोस, अवे आपने स्वासमा सु लईय प्रक्रिया दर्मयान उष्मा मुक्त थाई छे, इतला माटे आपने तेने उसमा क्षेपक प्रक्रिया तरीके ओड़ा किया छे, जेमके C6 छे, तो इनी निपजु बाजु छे, करवा आगल किटला मुकाश छे, हवे आगल जुए, आईया कार्बन नी संख्या बनने हाइड्रोजन ना परवाणु किटला चे आपने यहां जुए रहा चे बार, जेरे निपजु तरफ मात्र बे चे, तो इनी बार करवा माटे आपने 6 वड़े गुणिया चे, हवे ओक्सिजन ना परवाणु जुए, तो 6 गुणिया बे, 12 औने 6 अडर थाया, तो इनी यहां कि जीवन जीवा माटे आपने उर्जानी जरूर चे, ए उर्जा आपने खोराक माधी मले चे, जयारे एक खोराकनु सरीर माँ पाच्चन थाय, त्यारे सरण पदार्त माँ विबाजी थाय, आउप्रंथ, ब्रेड, भात, बटक, आवा कुई पण पदार्तों आपने खाईय एमाथी बने चे, ग्लुकोस, अने आ प्रक्रिया ती लाष्ट माँ उष्मा मुक्त थाय चे, आपने कहिया चे, स्वसन, आम आ प्रक्रियाने उष्मा क्षेपक प्रक्रिया तरीके उडखवामा आवे चे, तो सयोगी करण पची आपने बीजी प्रक्रिया सरू करवा जय र आपने जुयाची यह सव प्रतम आपने कोई एक कस्नाडीमा फेरस सलफेट नुद्रावण लिधेलू छे यहां फेरस सलफेट नुद्रसू छे प्रवरुती पन टेक्स्ट बुक मा आपी जे प्रवरुती ने लगतो टोपिक पणू जोडे लखी रहाँ छे आरी ते जे फेरस सलफेट छे एक केवा रंगनू वहाई छे तो महीं लखू छे लीला रंगनू वहाई छे हवे जयरे एनू विघट अन थाई तो विघट अनने अन्ते सामे सू बने छे तो आपने एहीं लखवा जे रहाँ छे सामे बने छे एह होई छे Fe2O3 जैने के आवामा आवे छे आयर्न ओक्साइड अन्ने आ प्रक्रिया थी अन्ते किटलाक वायू वह चूटा पड़े छे जेमके सलफर डायोक्साइड अन्ने सलफर ट्रायोक्साइड एकले के SO2 अन्ने SO3 तो आज बन्यों ये सू छे समी करण छे आप फेरस सलपेट छे पैला केवा रंगनु वह चे लीला रंगनु पण ज्यारे विगटर नी प्रक्रिया थाए अन्ने आयर्न ओक्साइड बनी जाए त्यारे केवा रंगनु बने चे तो आपने अहीं लखीसू त्यारे ए लाल कत्थाई रंगनु बनी जाए छे अन्ने आ प्रक्रिया दर में का आपने लखी सु तीवर वासवल सल्फर डायोकसाइड आने सल्फर ट्रायोकसाइड जेवा वायो उत्पन न थाईचे आपने आने व्याक्या समझ वीचे तो आरी तै लखाषे दियान अपजो कि सौथी पयाला आयाशे आपेलू छे एने आपने सुकाईया चे प्रक ata करनारेगले के प्रक्र प्रक्र यzepण अने सामेजे बने चे ए सुकीआवा मा आवे चे निप जो आनी व्याक्या आरी तो ओ कोई एकज प्रक्रियक ना टूट वाथी वधू सरण निपजोनु निर्मन थाए तो यहना आपण सुखईया ची है विगटन प्रक्रिया फरीद एक वकत ज्यारे कोई एकज प्रक्रिया का टूटी औने वधू सरवड निपजोनु निर्मन करे तो त्याने विगटन प्रक्रिया तरीके ओडखवामा आवेच्छ हवे आ समीकरणने आपने सम्तोलीट पण करी सकिया चे जम के आरित एफी बे वकत छे तो यह एफी बे करवा आगळ केटला मुकाश है बे हवे जो आपने सलफर ना पर्माणु निपसंक्या गणिया तो 2 गूणिया 1,2,6 तो अपना ही बे वकत लखेला चे फ्या आक्सिजन पर्माणु केटला चे 4 गूणिया 2,8 तो यह 3,2,5,3,8 आरिते आपने एमनो सम्तोलन पण करी सकिया छे आ नीचे लख्या चे MCQ माटे चे के फेरस सल्फेट केवा रंगनो वै लेला रंगनो प्रक्रिया अंते बने चे आयर न ओक्साइड ए केवा रंगनो बने चे तो लाल कथाई रंगनो बने चे आ थाईगव एनू उदाहरण तमे नीचे नी अवस्थाव पन लखी सको चो जेम के फेरस सल्फेट घन अवस्थामा वै तो आपना लखीशु S अइया पन S सल्फर डायोक्साइड अने ट्रायोक्साइड वायू अवस्थामा वै तो आपना लखीशु G आ थाईगव उदाहरण विगटन प्रक्रिया नू विगटन प्रक्रिया चे एना पन मुख्या त्राण प्रकार चे काया तो प्यालो प्रकार चे उष्मिय विगटन बीजो प्रकार चे विद्यूत विगटन अन्न त्रीजो प्रकार चे प्रकाशिय विगटन एमा आपना प्यालो स्वरुवत करिया चे उष्मिय विगटन ए जेती आपने वदू खबर पड़े आपने यहीं लखी रहाची है केल्शयम कार्बोनेट जेनू सूत्र चे सीए सीव थ्री हवे केल्शयम कार्बोनेट चे कई अवस्थामा हुआई छे तो ओहीं लखी रहाँचु केल्शयम कार्बोनेट घन अवस्थामा हुआई छे हवे जयरे एन्य उश्मा अपवामा आवे तो आपने तीरकरी उपर लखी सक्ये उश्मा आत्वा तमें आ रितेर एन्य निशानी पड़ करी सको छो तो ओहीं केल्शयम कार्बोनेट छे एन्य जयरे उश्मा अपवामा आवे तो आ प्रकरी आती सामें बन्याचे केल्शयम ओकसाइड एकले के सी ए ओ अने प्लास चुटू पड़े छे सी ओ टू जयने क्यावाई कार्बन डायोकसाइड चलो के यहने पण आपने अवस्थाओ लखी सक्ये जयरे केल्शयम ओकसाइड तो यह गन अवस्थामा आवए आपने लखीशू स्वालीड कार्बन डायोकसाइड छे वायू अव आपने अपने लखी लाया ची यह लेड नाइट्रेड लेड नाइट्रेड नाइट्रेड नू सुत्रसू चे तो पीबी अनो थ्री काउंस नी बार ट्वाईस आने क्यावामा आवे चे लेड नाइट्रेड हवे लेड नाइट्रेड ने जयारे उष्मा आपवामा आवे तो आपने यही सू लखी रहा ची यह उष्मा तो आना द्वारा चुटू सू पड़े चे शू विगटन मा चुटू पड़े तो आपने लखी सू लेड ओकसाइड जैनू सूत्र चे पीबी ओ आने क्यावामा आवे चे लेड ओकसाइड प्लस चुटू पड़े चे एन ओकसाइड अने आप रक्रियादर में आपकसीजन मुत्त थाए चे तो आईया जे आपने सूत्र लख्यू छे ए पण उष्मा ना विगटन द्वाराज चुओ अमड़ती गटना चे तमे आननी नी नीचे आउपन लखी सको अनुस्वमी करण समतोलिक पण करी सको कई रेज चलो ए पण आपने चुई लेए अईया जुई रहाची ये सव प्रतम नाइटरोजन ना पर्माणवी संख्या बे चे अईया केटली चे मात्र एक अच्छ आगण आईया ओकसीजन चे त्रण गुणिया 2, 6, 2 की संख्या माँ, सामें ओकसीजन एकी संख्या महश्रे तियां सुधी जवाब आउशे नई, तो पहला आपने सु करिया ची ये, अईया बे की संख्या माँ फेरवा आगण मुखी देईया ची ये, 2, तो ये लेड, पीबी छे, ये पण 2 थेगा, अईया पीबी ने 2 क केटला मुखाश, 2, हवे आगण वदिया, एयान केटला थेगा, 2 गुणिया बे, 4 थेगा, सामें 4 करवा माटे हूं, आगण मुखी रह चु, 4, हवे ओकसीजन ना परमाणुनी संख्या आपने गणिया, के ये ओकसीजन 3 गुणिया बे, 6, गुणिया बे, 12, तो ये जु य ये केटला थे, 4, अहिया जु ये केटला थे, 2, अहिया, 4 गुणिया बे, 8, 8 अने 2, 10, अने 5, 8 पन 2 थेगा, 12, तो आरी ते आपने समीकरण ने समतोलीत करिया थे, साथे ये नी नीचे आपने येनी अवस्थाओ पन लखी सक्या, जमके अहीं येनी अवस्थाओ, आरी ते लखाशे, कि अहीं जे स्वॉलीड छे, लेड नाइटरेड, तो आपने लखी स्वॉलीड चे, तो एस, अहिया नाइट्रोजन डायोकसाइड, एक एवों हशे, वायू स्वरूपे, ने अक्सीजन पन वायू स्वरूपे, तो आ अपने नीचे लखी दीदी चेनी अवस्थाओ, तो आप एलो प्रकर अतो उष्मिय विगटन, चलो हवे आपने यहनो बीजो प्रकर सीखे, बीजो प्रकर काव चे, विध्योत विगटन, जे हमने उपर उष्मिय विगटन नी व्याक्या आवडी गई छे, ने विध्योत विगटन नी व्याक्या पण विद्यूत विघटन तरीके उडखवामा आवे छे चल अपने यहनू उद्यारंड लख्ये जमके आपने लए रहा छे पाणी पाणी इनू सुत्रसू छे H2O तो सामे प्रक्रियाती छुट्टू सू पड़े चे आपने लख्ये चे H2O2 पन आ प्रक्रियातर म्यान एमा विद्यूत पसार करवामा आवे छे हवे आ समिकरण आपने लख्ये चे पहला आपने अवस्था लख्ये अवस्था नि अन्दर तमें जुई रहा छे पाणी चे लिक्वीड फहममा छे तो आपने लख्ये चे L হঈড্রওজ্ন ঵ায়স্ ঵েয়ে চো গ্যাস, এয়ান আকিছে হয়াংব সূ আচে হিয়ারू কপড আগাল ক্য় পে হয় নেট্স্ัখ অয়া হয় হয়ার યેતો વિગટન ચેમાં પેંલો હેમાં આપણે ટેક્ચ્જ્બૂક મનુંા આપેલો છે તો એ પ્રયો્તિચ વેવસતિચ प्लास्टिक नो कॉप。 आगणतविया, प्लास्टिक ना कॉप ना तळी दिये 2 छीद्रो करो, तो आपने यह नीचे तरफ 2 छीद्रो करी रहाजी है हवे यह चीद्रोमा रढ़ड़ना बूच लगावना छे अपने अहीं, नीचे तराफ हो बनने बाजू, रब्बर ना बूच लगावेला अगल बदियद, हवे या रब्बर ना बूच ऊपर अपने एन ओड अने केथोड बे धुरुओ लगवाना छी आ रीट आप ब्याने तम्हें कार्बन ना सड़या अथवा द्रुवो तरीके ओडखी सको छो तो अईए आपने एरो मारी दैशु आ रीट आ बने सू चे कार्बन ना द्रुवो एक ने आपने सू कहिशु उहीं लखी रहचु एक ने आपने कहिशु एन्ओर आने बीजा आपने अपने सु कही सु कैथोर्ड हवे यह रब्बर ना तड़िये बूच लगावेला छे एनी साथे तमारे लगावानी छे 6 वल्ट नी बैटरी तो आपने अहीं लखवा जै रहाची एनी साथे सु जोडो 6 वल्ट नी बैटरी जोडो त्यार बाद तमारे एक अपनी अंदर पाणी बर्वानूचे परंतु किटलू पाणी बर्वानूचे तो आपने अहीं जहां सुधी कार्बन ना सड़िया डूबे एटले सुधीनू पाणी बर्वानूचे तो आर इते आपने भरी दिदूचे अनी अंदर पाणी नेक्स्ट त्यार बाद तमार सु करवानुचे प्रक्रियान जड़पी बनाववा माटे पाणी तो लिदूचे कारण के यहनुच विगटन करीशु परन्तु जड़पी बनाववा माटे तमे तेमा HCl हाइड्रोकलोरिक एसीड उमेरी सको छो त्यार बाद तमारे बे कस्टनडी लेवा नीचे बन्ने कस्टनडी ने विद्यूत नाजी द्रूवो छे एना उपर उन्धी आरिते लगावी दिवा नीचे तो तमे यह जुई रहा चो अपने यह बन्ने तरप सु लगावी दिद कस्टनाडी पन उन्धी एटला माटे कारण के आमा जी हाइड्रोजन और ओक्सीजन चुवा मलशे यह वायू स्वरूपे हाशे तो आपने खुलू राखेशो तो वायू सुथ हाशे उड़ी जासे माटे आपने बन्ने बजुसु लगावी दिदूचे कस्टनाडी हवे ज चुटा पड़े चे आने निणै एवो जुवा मलशे के ज्यारे आ विगटन थाई चे त्यारे हाइड्रोजन और ओक्सीजन बन्देनु कद अलग-अलग हशे जमक्या हाइड्रोजन मा तमे जुई रहा चो के परपोटानी संख्या के वी चे ओछी चे ज्यारे ओक्सीजन त्या परपोटानी संख्या के वी चे वदू चे तो आपने इन ब्या तरफ प्रयोग मा एवो सिखी रहा चे ज्यारे पाणीनु विद्यूत विगटन करवा मा आवे तो आ प्रक्रिया थी ओक्सीजन और हाइड्रोजन बन्ने अपनने अलग-अलग मले चे न आ प्रक्रिया आपने के यह चे विद्यूत विबाजन।